हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है DK_general_studies में। दोस्तों, आप सभी के लिए यहाँ पर छत्तीसगढ़ पीएससी के द्वारा प्यून भर्ती जो हुआ था उसका रिजल्ट का यहाँ पर अपडेट लेकर आया हूँ कि इसकी रिजल्ट कब आएगी। छत्तीसगढ़ जो चपरासी रिजल्ट है इस दिन आ सकता है, इसका यहाँ पर मैं आपको बताऊँगा। साथ ही साथ आरक्षण जो क्लियर हो चुका है उस पर भी बात करेंगे और इतने भी जो वैकेंसियाँ हैं वह कब तक आएगी। साथ ही साथ सबसे पहले यहाँ पर किसका रिज़ल्ट आएगा, क्योंकि बहुत सारे यहाँ पर एग्ज़ाम हुए हैं और जिसका रिज़ल्ट अभी रुका हुआ है, तो किसका रिज़ल्ट सबसे पहले आएगा, इन सभी मुद्दों पर बात करेंगे और मैं आपको यहाँ पर दिखाऊंगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, वीडियो में बने रहेंगे। दोस्तों, जो भी चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि इस चैनल में आपको गवर्नमेंट जॉब की जानकारी तत्काल दी जाती है, साथ ही साथ निःशुल्क तैयारी भी करवाया जाता है। तो आप जो भी पीएससी की तैयारी कर रहे हैं या एसआई भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, सभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल घंटी का जो ऑल बटन होता है उसको ऑल पर सेट कर कर रखे रहें, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक अवश्य पहुंचे। और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक नीचे दिया हुआ है, उसको भी ज़रूर से ज्वाइन करिएगा, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो आए उसका पीडीएफ वहाँ पर उपलब्ध कराऊँ तो आप तक अवश्य पहुँचे। तो नीचे उसका लिंक दिया है, ज़रूर से जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा। तो आइए सबसे पहले देखते हैं Cg Psc Peon का रिजल्ट कब आएगा, कब तक आने की संभावना है और जितने भी वैकेंसियाँ छत्तीसगढ़ की वह वैकेंसियाँ कब तक आएगी और किसका किसका रिजल्ट कब आएगा, इस पर यहाँ पर बात करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आरक्षण का जा-, जो आज विधेयक था, साथ ही साथ आज जो कार्रवाई थी, तो आइए उस पर बात करते हैं। यहाँ पर भूपेश बघेल का ट्वीट है कि बधाई मनाइए उत्सव। तो यहाँ पर क्या चीज़ के लिए बोल रहा है, तो आज विशेष विधानसभा सत्र का आयोजन था 1 और 2 को। तो अनुसूचित जनजाति वर्ग के लिए यहाँ पर 32% आरक्षण, अनुसूचित जाति के लिए 13% और पिछड़ा वर्ग के लिए 27% और जनरल जो गरीब है ईडब्ल्यूएस उसके लिए 4% आरक्षण का यहाँ पर प्रावधान विधेयक को विधानसभा में सर्वसम्मति से पास कर दिया गया है, पारित कर दिया गया है। तो निश्चित अब मानकर चलिए कि अभी हाल में छिहत्तर जो परसेंट है वह आरक्षण हो चुका है। जब तक कोर्ट के द्वारा स्टे न लग जाए और यह यहाँ पर मानकर चले कानून बन जाएगा, विधेयक पारित हो चुका है, जल्द ही इसको कानून बनाने के लिए राज्यपाल के पास भेजा जाएगा। राज्यपाल के अनुमोदन के पास बाद यहाँ पर राष्ट्रपति के बाद भी भेजा जाएगा। जो नौवीं अनुसूची में यहाँ पर जोड़ने के लिए जो प्रावधान है उस पर यहाँ पर इन लोग काम करेंगे, जो भी यहाँ के अधिकारीगण हैं, साथ ही साथ नेता के थ्रू यहाँ पर ये जो कार्रवाई होगी होगा। तो आइए अब देखते हैं जो इसका जो रिज़ल्ट है प्यून का या इत्यादि जितने भी एग्ज़ाम है उसका। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि विधानसभा पर सभी की नज़र टिकी थी, तो आज विधानसभा में यहाँ पर सर्वसम्मति से पास हो चुका है आरक्षण। तो सबसे पहले यहाँ पर जो बात कर लेते हैं प्यून भर्ती का, तो Cg के द्वारा यहाँ पर एग्ज़ाम लिया गया है, इक्यानवे पदों के लिए भर्ती हुआ था प्यून का, चपरासी का, जिसमें लगभग ढाई लाख उम्मीदवार फॉर्म भरे थे और एग्ज़ाम भी दो लाख प्लस ही दिलाए थे। तो मैं आपको बता दूँ कि जो प्यून का रिज़ल्ट है, केवल रिज़ल्ट यहाँ पर आनी है तो प्यून का जो रिज़ल्ट है, क्योंकि इसका मॉडल आंसर जारी हो चुका है, आप सभी को मालूम है, और मॉडल आंसर के हिसाब से आप सभी समझ गए होंगे किसका यहाँ पर नेक्स्ट एग्ज़ाम में होने की संभावना है। तो प्यून का जो यहाँ पर रिज़ल्ट है नेक्स्ट वीक, मान कर चले नेक्स्ट सप्ताह, यहाँ पर अगले सप्ताह यहाँ पर आने की संभावना रहेगी। पाँच तारीख के बाद, पाँच दिसंबर के बाद कभी भी प्यून का रिज़ल्ट आ सकता है, इतना मानकर चलिए, क्योंकि छिहत्तर परसेंट आरक्षण इसी के बेस पर यहाँ पर आपका जो रिज़ल्ट है वह जारी कर दिया जाएगा। तो निश्चित ही मानकर चलिए अगले सप्ताह आने की संभावना है। और जो भी कटअप के आसपास पहुँचे होंगे, मैंने भी पहले ही कटअप यहाँ पर बता चुका था, अगर आपने कटअप नहीं देखे होंगे तो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप अपना कटअप देख सकते हैं कि इतने के आसपास अगर आप होंगे तो इमला की तैयारी करना स्टार्ट कर दीजिएगा, क्योंकि इसके बाद आपको इमला की तैयारी करनी है, जो कि पाँच गुना अभ्यर्थियों को इमला के लिए चयन किया जाएगा। तो आप सभी तैयार रहिएगा, अभी ये इंतज़ार में न बैठे रहेगा कि छिहत्तर परसेंट आरक्षण है या कैसे पास होगा या स्टे लग जाएगा, इस पर आप ध्यान न दीजिएगा, आप अपनी तैयारी पर फोकस करिए। दूसरे जो महत्वपूर्ण यहाँ पर जो रिज़ल्ट है C G P S C, C G P S C civil सेवा जो परीक्षा 2021 में एक सौ इकहत्तर पदों के लिए हुआ था, जिसका केवल यहाँ पर परिणाम रोका गया है और आपका इंटरव्यू क्लियर हो चुका है, तो इसका भी नेक्स्ट वीक, नेक्स्ट सप्ताह दोनों का रिजल्ट आने की हंड्रेड परसेंट संभावना है। दोनों का रिजल्ट सी जी पी एस सी के द्वारा अगले सप्ताह जारी करने की यहाँ पर संभावना बढ़ रही है, तो आप सभी तैयार रहिए खुशखबरी मनाने के लिए, सभी के लिए यहाँ खुशी की बात होगी। दूसरी है यहाँ पर जो सी जी पी एस सी के द्वारा वन सेवा परीक्षा जो हुआ था ए सी एफ रेंजर का 211 पदों के लिए, उसका रिज़ल्ट जारी कर दिया गया है, लेकिन इंटरव्यू की जो तिथि थी उसको भी यहाँ पर रोक दिया गया था, तो उसका भी इंटरव्यू उसके बाद जस्ट आएगा। उसके बाद जो सी जी व्यापम है, व्यापम में यहाँ पर जो महत्वपूर्ण एग्ज़ाम था सब इंस्पेक्टर एस I exam छः नंबर को होना था, उसको भी रद्द कर दिया गया था, जो कि सबसे बड़ी भर्ती है नौ सौ पचहत्तर पदों के लिए। तो नौ सौ पचहत्तर पदों के लिए यहाँ पर जो एग्ज़ाम होना है यह बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो इसका भी डेट मानकर चले नेक्स्ट सप्ताह आने की संभावना है निश्चित ही। उसके बाद व्यापम के द्वारा साइंटिस्ट की परीक्षा ली गई थी, जिसका भी रिजल्ट जारी नहीं किया गया, इसका भी आ सकता है। पटवारी की परीक्षा के बाद नियुक्ति रुकी थी, वो भी यहाँ पर छिहत्तर परसेंट के बाद हो जाएगा। डाटा एंट्री ऑपरेटर का और विधानसभा की जो भर्ती है वो भी यहाँ पर रुकी थी। अब जो बात करते हैं मुद्दे की कि वैकेंसियाँ, नई वैकेंसियाँ कब आएगी, तो निश्चित ही इस दिसंबर माह में आप मानकर चलिए सेटअप सबका बनना स्टार्ट हो जाएगा कल के बाद से, मतलब सोमवार से। तो जितने भी वैकेंसियाँ हैं, जो शिक्षक भर्ती है बारह हज़ार चार सौ पद है, इसके भी वैकेंसी का जो शेड्यूल है इस जो माह दिसंबर माह में तैयार हो सकता है, आ सकता है। सहायक विकास अधिकारी का भी यहाँ पर जो एडीओ की भर्ती है वो भी मानकर चलिए इसी महीना लॉन्च होने की संभावना है। उसके बाद हॉस्टल वार्डन है, लेबर इंस्पेक्टर है, सभी भर्तियाँ धीरे धीरे आना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप जिसकी भी तैयारी कर रहे हैं तैयारी करते रहिए। आप ये ना सोचें कि छिहत्तर परसेंट स्टे लग जाएगा कि क्या होगा, आप इस पर दिमाग ना लगाइए। आपका काम है तैयारी करना, निश्चित ही यह मुद्दा कभी ना कभी क्लियर हो जाएगा। तो अभी हाल फिलहाल में जो विधानसभा के मान से छिहत्तर परसेंट वाला क्लियर हो चुका है। अब देखते हैं कोर्ट में जो भी याचिका लगती है उसके बाद यहाँ पर क्या निर्णय आता है कोर्ट का। तो निश्चित ही आप बने रहिएगा और ऐसे ही देखते रहिएगा जो कि क्या मुद्दा चल रहा है। तो अभी मानकर चलिए क्लियर हो चुका है, छिहत्तर परसेंट आपको आरक्षण मिलेगा। एसटी को यहाँ पर बत्तीस परसेंट, एस सी को तेरह और ओबीसी को यहाँ पर सत्ताईस और ईडब्ल्यूएस को यहाँ पर चार परसेंट आरक्षण मिलेगा। तो छिहत्तर परसेंट आरक्षण हो चुका है। बाकी आगे शासन का काम है क्या करना है क्या नहीं करना है। आप अपने तैयारी पर फोकस करिए जिसकी भी तैयारी कर रहे हैं, और ऐसा मौका बार बार नहीं आएगा। बहुत सारे वैकेंसियाँ निकली है और यहाँ पर निकलने वाली है, तो आप तैयारी में लगे रहिए। दोस्तों उम्मीद करता हूँ जानकारी आपको पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए और चैनल में जल्दी से जुड़ जाइए। चैनल में एक लाख सब्सक्राइबर होने वाले हैं तो एक लाख सब्सक्राइबर ज़रूर जल्दी से आप पहुँचाइएगा। आप सभी का इसमें योगदान रहेगा।